बरगद ट्री वर्शिप, बरगद के पेड़ में क्यों बांधा जाता है कलावा, जानिए इसका धार्मिक महत्व। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official our you channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। क्या महत्व रखता है बरगद का पेड़? बरगद के पेड़ में ब्रह्मा जी, श्रीहरि और शिव निवास करते हैं। बरगद के पेड़ की उम्र सबसे ज़्यादा होती है, इसीलिए इसे अक्षय वट भी कहा जाता है। देव वृक्ष होने के कारण बरगद के पेड़ की पूजा का भी विशेष महत्व है। हिंदू धर्म में अखंड सौभाग्य, आरोग्य और सुख समृद्धि के लिए बरगद की वृक्ष की पूजा की जाती है। हिंदू धर्म में कलावे का महत्व। कलावे को हिंदू धर्म में रक्षा सूत्र भी कहा जाता है, साथ ही इसे बहुत ही पवित्र माना गया है, इसीलिए पूजा में भी इसका विशेष रूप से इस्तेमाल किया जाता है। घर में हर शुभ अवसर पर पूजा पाठ में कलावा यानी कि रक्षा सूत्र को विशेष रूप से बांधा जाता है। शास्त्रों में बरगद के पेड़ की पूजा करने का विधान है। इसे वट वृक्ष या अक्षय वृक्ष भी कहा जाता है। महिलाएं वट सावित्री व्रत के दौरान बरगद के पेड़ की पूरे विधि विधान के साथ पूजा करती हैं, साथ ही उसमें कलावा भी बांधती है। सनातन धर्म में कई पेड़ पौधों को पूजनीय माना गया है। हिंदू धर्म में बरगद के पेड़ की पूजा का विशेष महत्व है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इन पेड़ पौधों की पूजा करने से घर का वास्तु दोष दूर होता है, जिससे परिवार में सुख समृद्धि बनी रहती है। क्या महत्व रखता है बरगद का पेड़? बरगद के पेड़ में ब्रह्मा जी, श्री हरि और शिव निवास करते हैं। बरगद के पेड़ की उम्र सबसे ज़्यादा होती है, इसीलिए इसे अक्षय वट भी कहा जाता है। देव वृक्ष होने के कारण बरगद के पेड़ की पूजा का भी विशेष महत्व है। हिंदू धर्म में अखंड सौभाग्य, आरोग्य और सुख समृद्धि के लिए वट वृक्ष की पूजा की जाती है। बरगद में कलावा बांधने के लाभ। शास्त्रों में बरगद यानी वट वृक्ष के पेड़ की पूजा करने का विधान बताया गया है। मान्यताओं के अनुसार बरगद के पेड़ की पूजा के बाद उसमें कलावा बांधने से स्त्रियों के सुहाग की रक्षा होती है। कहा जाता है कि बरगद के पेड़ में कलावा बांधने से वैवाहिक जीवन भी खुशहाल बना रहता है। साथ ही इससे पति पत्नी के संबंध में मिठास घुलती है। माना जाता है कि बरगद के पेड़ में कलावा बांधने से अकाल मृत्यु जैसे योग भी टल जाते हैं। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड share करना बिल्कुल ना भूलना।